Hello friends, अगर आप structural या piping का अगर आप कोई काम कर रहे हैं और आपको layout marking करना है और उसका diagonal check करना है कि उसका diagonal जो है बराबर है कि नहीं यानि कि जब हम SQEAR 요S Мыis Marking करते हैं, तो वो बिल्कुल सीधा मार्किंग हुआ है यो नहीं हुआ है, उसके लिए हमें ये क्रोस डाइमेंशन चेक करना पड़ता है क्रोस डाइमेंशन जब हम स्क्वैर मार्किंग करते हैं, या फिर अब तीन मीटर भाई चार मीटर का भी इसमें स्क्वायर मार्किंग कर सकते हैं जैसे तीन लिखा गया तो इसमें जीरो बढ़ा देना है चार में जीरो बढ़ा देना है और पांच में उतना ही जीरो बढ़ा देना है उतना ही इसका एंसर रहेगा जैसे माल लिजिए ठीक उसी तरीका से जैसे मालने जीए कि 6 मीटर का 6 मीटर भाई 8 मीटर का स्क्वाइर मार्किंग करना है या फिर आप 600 का मार्किंग करना चाहते हैं तो यहां पर दो जीरो तीनों में बढ़ेगा दो जिरो इसमें बढ़ेगा यहां पर 600 हो जाएगा आठ वाले में यहां पर दो जिलू बढ़ेगा तो यहां पर 800 हो जाएगा और दस वाले में दो जिरो बढ़ेगा तो यहां पर एक मीटर हो जाएगा यहां पर 600 यहां पर 800 और इसका एक मीटर एंसर आना चाहिए इस तरीक यहां पर आएगा तो इस तरीका से इसका बिल्कुल आसान यह जो चार्ट हमने बनाया है इस चार्ट को आपको नोट कर लेना है अपने डाइरी में और इस तरीका से आप किसी भी लेयाउट का आप डाइंगलल निकाल सकते हैं या फिर आप स्क्वायर मार्किंग कर सकते हैं इस तरीका से बिल्कुल आसान तरीका से यह जितना भी डाइमेंशन दिया गया सब में जीरो बढ़ा देना है जैसे माले यह पंदरा सव भाई दो मीटर का चाहिए तो आप यहां पर पंदरा लिख करके सिरिफ दो जीरो बढ़ा देंगे तो वह पंदरा सो हो जाएगा यह यह वीडियो कैसा लगा हमें कोमेंट करें जोरू बताइएगा और इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाला वीडियो आपको इस तरीका का मिलता रहे